हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balram Pandey, हाजिर हूं Aaj Ka Rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। जरूरत है आपको हर काम को लगन से और पूरी तैयारी के साथ करने की। आज आलस्य करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। जो भी काम करें तो उसमें पूरी एनर्जी के साथ, पूरे लगन के साथ काम करें। आज ससुराल पक्ष से कोई वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। भाई बंधुओं के बीच आज लड़ाई झगड़ा या कुछ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। और बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में गले में दर्द या खराश की समस्याएं, कफजन्य तकलीफें या शरीर में दर्द हो सकता है। बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहने वाला है। और स्टूडेंट के लिए आज संघर्ष का दिन है। आज जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फल मिलने वाला है। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश आप ना करें। निवेश करना आज के लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। निवेश करने से आज पैसे फंस सकते हैं और साथ में पैसे तो सामने वाला नहीं देगा, उसके साथ में आपको और कोई समस्याएं खड़ी कर सकता है। आज यात्रा करना भी बहुत श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा, तो यात्रा करने से भी बचें। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। तो वृष राशि के लोगों के लिए बेहद जरूरी है कि आज आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज गुप्त जन्म तकलीफें या पहले से चली आ रही बीमारी वापस तकलीफ दे सकती है। आज घर परिवार में भी कलह का माहौल रहने वाला है और आप अपने वाणी में संयम रखें। आपके वाणी से ऐसी कुछ बातें निकल सकती है जिससे वाद विवाद और पैतृक संपत्ति का नुकसान भी हो सकता है। और बैंक बैलेंस में भी कोई आज समस्याएं बन सकती हैं। बैंक से जुड़े हुए काम आज बिगड़ सकते हैं, तो बेहद सावधान होके हर काम को करें। दाम्पत्य जीवन भी आज बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा और स्टूडेंट को भी आज संघर्ष करना पड़ेगा। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश करने से आज बचना चाहिए। निवेश करना यदि बहुत ही जरूरी हो तो बहुत अच्छे से रिसर्च कर लें, जान समझ लें और इसके बाद ही निवेश करें। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन लाभदायक रहने वाला है। आज आपको कोई ऐसी स्थिति बन सकती है जो कि पहले से समस्याएं चल रही थी वो दूर हो जाए। आज आपको कोई बड़ा मौका मिल सकता है। यदि कोई नए कारोबार या बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं या जॉब के लिए इंटरव्यू देना चाहते हैं या ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं जॉब के लिए, तो आज का दिन आपके लिए सफलतादायक रहेगा, आप कर सकते हैं। आज लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर का सहयोग मिलने वाला है और यदि कोई साझे में आप काम कर रहे थे, पार्टनरशिप में कोई काम कर रहे थे, तो उससे विशेष लाभ मिलने वाला है। या पार्टनरशिप में कोई नया काम शुरू करना आज के लिए लाभदायक रहेगा। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज बेहतर रहेगा और स्टूडेंट को सफलताएं प्राप्त होंगी। परंतु इस बात का आपको ध्यान रखना है कि मानसिक टेंशन से बचना है और अपने विपरीत का पूर्ण सम्मान करना है। अपने विपरीत का अपमान करना आपके लिए भारी पड़ सकता है। वहीं बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य में मानसिक टेंशन या सर में दर्द की स्थिति बन सकती है, तो इससे बचें। निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए भी बहुत जरूरी है कि आप सावधानीपूर्ण दिन बिताएं। आज किसी से लड़ाई झगड़ा करना आपके लिए विशेष हानिकारक हो सकता है। आज आपको सावधान रहना होगा। आज पुराने शत्रु वापस आपको तकलीफ देने की योजनाएं बना सकते हैं और खर्च अधिक हो सकता है। आय ज्यादा, आय कम और खर्च अधिक, ऐसी स्थितियां बन सकती हैं। और यात्रा करना भी आपके लिए आज नुकसानदायक रहेगा, तो यात्रा करने से जितना हो सके तो बचें। और वही बात करें ये स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन बेहद जरूरी है कि आप मन को अपने स्थिर रखें। आज मन विचलित हो सकता है, मन भ्रमित हो सकता है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज कलहपूर्ण रह सकता है, परंतु दिन के उत्तरार्ध आते आते दाम्पत्य जीवन में जो समस्याएं होंगी वो दूर होती हुई दिखाई देंगे। हाँ, आपको खुद इन समस्याओं को दूर करने के लिए प्रयत्न करना होगा। वहीं बात करें निवेश की, तो निवेश करने से बचना चाहिए। तो आज का दिन बेहद जरूरी है कर्क राशि वालों के लिए कि पूर्ण सावधानी के साथ बिताएं। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आज अचानक लाभ प्राप्त होने वाला है और खासकर आपको संतान पक्ष से कोई विशेष शुभ समाचार मिल सकता है। संतान पक्ष, संतान को कोई यदि समस्याएं चल रही थी वो भी दूर होंगी और संतान को सफलताएं प्राप्त होंगी।
और दाम्पत्य जीवन की यदि बात करें तो दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है और खासकर स्टूडेंट को आज विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। यदि आप फाइनेंस सेक्टर से या बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ कोई काम करते हैं या पढ़ाई करते हैं तो आपके लिए आज विशेष लाभ मिलने वाला है। वहीं बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज सामान्य रहने वाला है। मौसम की बीमारियां परेशान कर सकती हैं, परंतु यदि आप सचेत रहते हैं तो बच सकते हैं। वहीं बात करें निवेश की तो निवेश आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लोगों के लिए आज कोई यात्रा का मौका मिल सकता है और यात्रा लाभदायक रहने वाली है। सरकारी सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर, दोनों सेक्टर से आज आपको सहयोग प्राप्त होने वाला है। तो जो भी बिगड़े हुए काम हो आज आप कर सकते हैं। खासकर यदि प्रॉपर्टी से संबंधित कोई काम है या गाड़ी वाहन से संबंधित कोई काम है, उन्हें आप कर सकते हैं। इन कामों में आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। और ऐसा कोई काम हो जो पुरानी संपत्ति से या अस्थायी संपत्ति से जुड़ा हुआ हो, इसे भी आप कर सकते हैं। आज माता पिता का आशीर्वाद लेके निकलें तो आपकी सफलताओं में चार चांद लग सकता है। और वहीं जरूरत होगी आपको कर्म करने की। कर्म करने से यदि पीछे हटते हैं तो पूरा दिन अच्छा होते हुए भी काम बिगड़ते हुए दिखाई देंगे। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन सुखमय रहने वाला है और स्टूडेंट को भी आज मन चाही सफलता मिलने वाली है, परंतु बहुत जरूरी होगा कि आप पढ़ाई करने से पीछे ना हटें। वहीं बात करें निवेश की तो निवेश भी आप कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखना है आपको कि अपनी बातें, अपने प्लान किसी को शेयर नहीं करना है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन विशेष लाभ लाने वाला है, क्योंकि चंद्रमा आज आपके तृतीय भाव में गोचर करेंगे, जिससे भाई बंधुओं के बीच चली आ रही अनबन दूर होगी। और यदि आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता में भाग लिए हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने वाला है। या परीक्षा प्रतियोगिता में भाग आप लेना चाहते हैं तो आज से शुरुआत करना आपको विशेष लाभ मिल सकता है। और कोई छोटी यात्रा का मौका भी आपको मिल सकता है और यात्रा लाभदायक रहने वाली है। विशेषकर आपको यदि कोई आप खेल कूद के क्षेत्र में हैं तो आपको विशेष लाभ मिलने वाला है।
और आज पूरा दिन आपके अंदर एनर्जी बनी रहेगी, जिससे हर एक काम को आप बड़ी शीघ्रता के साथ कर सकेंगे। परंतु इस बात का भी ध्यान रखें कि जोश में उतावलापन ज़्यादा दिखाना कभी-कभी नुकसानदायक भी हो सकता है। तो जो भी काम करें तो पूरे एनर्जी के साथ तो करें ही, परंतु साथ में सूझबूझ के साथ भी करें, जान समझ लें अच्छे से, उसके बाद ही कोई काम करें। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन अच्छा तो है, परंतु दिन के पूर्वार्ध में कुछ गुस्से की वजह से, जल्दबाजी की वजह से मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। वहीं बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए, हर एक फील्ड के स्टूडेंट के लिए आज का दिन सफलतादायक रहने वाला है। बात करें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। और ससुराल पक्ष से यदि कोई समस्याएं चल रही थी तो आज थोड़ा प्रयत्न यदि आप करते हैं तो वो समस्याएं दूर होंगी। और हो सकता है आपको कहीं तीर्थ यात्रा का भी, कोई आसपास के मंदिर के दर्शन करने का भी मौका मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज घर परिवार में खुशी का माहौल रहने वाला है और पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई विशेष लाभ मिलने वाला है। पैतृक संपत्ति से जुड़े हुए जो भी मामले फंसे हुए थे वो आज सुलझते हुए दिखाई देंगे। आज किसी से यदि आप मिलना चाहते थे या किसी से कोई महत्वपूर्ण विषय में चर्चा करना चाहते थे या कोई मीटिंग करना चाहते थे तो आप कर सकते हैं। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज अच्छा कहा जाएगा और ये स्टूडेंट को भी आज विशेष लाभ मिलने वाला है। पहले से चली आ रही बीमारियां आज दूर होंगी और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होगा और कोई गुप्त धन भी आपको प्राप्त हो सकता है। और पहले से यदि आपने पैसे का देन लेन किया था तो उसमें भी आज आपको लाभ मिल सकता है। देन लेन किए हुए कामों में विशेष लाभ प्राप्त होने वाला है। तो आज का दिन आपके लिए विशेष लाभ लाने वाला है। आज का दिन बहुत अच्छा है, बस ज़रूरत है आपको आलस्य से बचने की। आलस्य यदि आप नहीं करते हैं तो आज का दिन आपको अच्छे रिजल्ट लाने वाला है। अब बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है कि आप अपने व्यक्तित्व का ध्यान रखें, आप अपने चरित्र का ध्यान रखें, किसी विपरीत के प्रति आकर्षित ना हो और मानसिक टेंशन से भी बचें। आज जल्दबाजी करना आपके लिए हर एक काम को बिगाड़ सकता है। आज कोई नया काम शुरू करना ठीक नहीं है। आज बेहद ज़रूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, खासकर सिर दर्द में या माइंड से संबंधित कोई यदि आपको तकलीफ थी पहले से या कुछ लोगों को डिप्रेशन के स्थिति में, शुरुआत की स्थिति में थे, तो आज और भी संभावनाएं बनेंगी कि डिप्रेशन की स्थिति बन सकती है। या कोई आप ऐसा काम करते हैं जो दिमाग से, जिसमें दिमाग का ज़्यादा यूज होता हो, वैसे कामों में आपको आज चिंताएं बन सकती हैं। स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट को भी आज मानसिक टेंशन बन सकता है और मन भ्रमित हो सकता है। पढ़ाई में मन ना लगना, यहाँ वहाँ भटकना जैसी स्थिति बन सकती है। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा। और वही स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य को आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और निवेश की बात करें तो निवेश करना बहुत श्रेष्ठ तो नहीं कहा जाएगा, परंतु यदि जरूरी हो तो अच्छे से जान समझ लें, रिसर्च कर लें, इसके बाद निवेश करें तो आपको सफलताएं, लाभ प्राप्त हो सकता है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला कहा जाएगा। मकर राशि वालों को आज कोई बड़ी यात्रा का या विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है, या आप विदेश में आपका कोई कारोबार है या विदेशी कंपनियां हैं, उनमें आपने निवेश किया है, वहां से आपको लाभ मिल सकता है। और निवेश आप कर सकते हैं, परंतु बेहद सावधानी के साथ निवेश करें, बहुत अच्छे से रिसर्च करने के बाद ही निवेश करें। वहीं बात करें दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आज मिला जुला रहेगा और स्टूडेंट को भी कर्म के अनुसार, मेहनत के अनुसार सफलता मिलने वाली है। जितनी आप पढ़ाई करेंगे उतनी ही आपको सफलता मिलेगी। ये बात हमेशा सत्य है कि सफलताएं हमेशा मिलती हैं, परंतु यदि हमारा भाग्य साथ हो तो हमको विशेष सफलताएं, थोड़ी मेहनत में अधिक सफलताएं मिलती हैं। और वही बात करें कि आज का दिन पूरा दिन कैसा रहेगा, और आज के लिए मूल मंत्र आपके लिए यही रहने वाला है पूरा दिन का कि आज जो भी काम करें उसमें सावधानी रखें और अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें, तो आज के दिन को बेहतर आप बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए आज के दिन देखा जाए तो अचानक लाभ देने वाला होगा। आज आपको आकस्मिक, यदि पहले से कोई कहीं पैसा फंसा हुआ था वो आज आपको प्राप्त हो सकता है, या पहले से कोई प्रोजेक्ट के बारे में या किसी भी विषय में आप डिस्कस कर रहे थे, बहुत प्रयत्न कर रहे थे, नहीं हो रहे थे काम, तो आज वो होने वाले हैं। और आज ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा। आज पढ़ाई में मन लगने वाला है, पहले की हुई मेहनत आज फल देने वाली है। खासकर यदि आपका कोई बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ काम या फाइनेंस से जुड़ा हुआ कोई काम रुका हुआ था, उसे भी आज आप कर सकते हैं।
और संतान पक्ष से भी कोई शुभ सूचनाएं आपको प्राप्त हो सकती हैं। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो दाम्पत्य जीवन आज बेहतर रहेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यदि देखें तो आज के दिन ठीक कहा जाएगा, परंतु सावधान भी आपको रहना होगा मौसम से। और बात करें निवेश की तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आज का दिन आपके लिए लाभदायक कहीं ना कहीं देखा जाए तो स्थिति बनने वाली है। बस आपको सचेत रहना है कि जो मौके मिले उन पे आप चूक ना जाएं, बाकी कोई खास समस्या नहीं रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए बेहद जरूरी है कि आज जो भी आप काम करें उन्हें सही तरीके से करें। कोई भी काम में शॉर्टकट अपनाना, गलत तरीका करना, दो घंटे का काम एक घंटे में करना आज आपके लिए मुश्किल खड़ा कर सकता है। आज अपने स्वास्थ्य का भी विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा और अपने फैमिली के सभी सदस्यों के स्वास्थ्य का विशेष रूप से और माता विशेष रूप से माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। आज आपको कर्म से पीछे नहीं हटना है। जितना कर्म हो सके, जितना अच्छे ढंग से आप हर काम को कर सके, उतना ही आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। और वही बात करें ये स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट को भी बेहद जरूरी है कि आप पढ़ाई में मन लगाएं, यहाँ वहाँ कंफ्यूजन में ना पड़ें, तो सफलताएं मिल सकती हैं। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। तो पूरे दिन का यदि निचोड़ निकालेंगे तो बस एक बात ध्यान में रखना है कि जो भी काम करें सही तरीके से और पूरे तन मन धन से कोई भी काम को करें तो सफलताएं मिल सकती हैं। समय जो होता है, जो हमारा भाग्य होता है, उसे हम बदल सकते हैं। अच्छे भाग को बुरा और बुरे को अच्छा बना सकते हैं, क्योंकि भाग्य कर्म से ही बनता है। तो यदि आप अच्छे कर्म करना शुरू कर दिए तो भाग्य अपने आप बेहतर हो जाएगा। तो इसलिए बेहद जरूरी है कि आप एकाग्र होके, इस बात का भी विशेष ध्यान रखें, एकाग्र होके, भ्रमित नहीं होना है। मैं ये काम कर लूं, वो कर लूं, वो कर लूं, इस तरह में कोई भी काम हो पाना संभव नहीं होता है। एक काम को करें, उसको पूरा कर लें, उसके बाद फिर दूसरा काम करें। तो इस तरह करेंगे तो सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये रहा मेष से लेके मीन राशि तक का Aaj Ka Rashifal. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।